हेलो दोस्तों, ssc gd का answer key कल शाम को ही आ चुका और अभी तक लगभग सभी कैंडिडेट अपना answer key चेक कर लिए होंगे। तो आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हैं कि answer key आने के बाद ssc gd का कट ऑफ क्या रह सकता है, कट ऑफ कम क्यों जाएगा, साथ ही जानने वाले हैं कि रिजल्ट कब तक आ सकता है और फिजिकल कब शुरू हो सकते हैं। सारी बातें आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाले हैं, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा अवश्य देखेगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ssc gd का answer key कल शाम यानी कि 24 दिसंबर शाम 6 बजे लिंक एक्टिवेट करा दिया गया था और ये लिंक एक्टिवेट 31 दिसंबर शाम 6 बजे तक रहने वाले हैं। अगर आप लोगों को किसी आंसर पर डाउट है तो इसके लिए आप लोग ऑब्जेक्शन 31 दिसंबर शाम 6 बजे तक कर सकते हैं। पर क्वेश्चन आप लोगों को हंड्रेड रुपी लगने वाले हैं। अगर आपका ऑब्जेक्शन सही पाया जाता है तो आप लोगों के हंड्रेड रुपी रिफंड कर दिए जाएंगे। अब बात करते हैं ssc gd का रिजल्ट कब तक आ सकता है। तो एसएससी answer key तो एग्जाम के 10 से 12 दिनों में दे देती है, लेकिन रिजल्ट कम से कम 3 महीने लेती है। रिजल्ट में कम से कम 3 महीने का समय लिया जाता है, इसलिए ssc gd का आप लोगों का रिजल्ट मार्च महीने में आ सकता है। मार्च महीने में ssc gd का रिजल्ट आ सकता है। अगर फिजिकल की बात करें तो फिजिकल आप लोगों का अप्रैल महीने से शुरू हो सकते हैं। अप्रैल महीने से ssc gd का फिजिकल शुरू हो सकते हैं। अब अगर कट ऑफ की बात करें तो 2018 में जो ssc gd की भर्ती आई थी और 2021 में जो ssc gd की भर्ती आई है, इन दोनों भर्ती में कुछ डिफरेंट देख लेते हैं जिससे कि कट ऑफ का सही अनुमान लग सके। तो 2018 में जो ssc gd की भर्ती आई थी उसमें टोटल वैकेंसी 60,210 थी। 60,210 पदों पर ये वैकेंसी निकली थी। टोटल फॉर्म की बात करें तो 52 लाख फॉर्म भरे गए थे। अगर एपीएट कैंडिडेट की बात करें तो 52 लाख में से 30 लाख कैंडिडेट ने ही एग्जाम दिया था। टोटल रिजल्ट की बात करें तो 5,35,169 कैंडिडेट को फिजिकल के लिए क्वालिफाई किया गया था। अगर कंपटीशन की बात करें तो 6 का था, यानी कि 6 में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए हुआ था। अगर ssc gd के 2021 यानी कि इस बार की भर्ती की बात करें तो इस बार आपके टोटल पोस्ट 25,271 पोस्ट हैं। टोटल फॉर्म की बात करें तो 71 लाख फॉर्म भरे गए हैं। एपीएट कैंडिडेट की बात करें तो 39 लाख कैंडिडेट ने एग्जाम दिया है। टोटल रिजल्ट की बात करें तो 2,52,710 कैंडिडेट का सिलेक्शन इस बार फिजिकल के लिए होने वाला है। अगर कंपटीशन की बात करें तो 15 का रहने वाला है, यानी कि 15 में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन इस बार फिजिकल के लिए होने वाला है। तो 2018 और 2021 की भर्ती को देखने के बाद आप लोगों को लगा होगा कि इस बार आप लोगों का यानी कि 2018 के मुकाबले इस बार कट ऑफ अधिक जाएगा, लेकिन इस बार कट ऑफ अधिक नहीं जाएगा क्योंकि 2018 में निगेटिव मार्किंग नहीं थे और 2021 में यानी कि इस बार आपका निगेटिव मार्किंग भी रखा गया है। 2018 की भर्ती में निगेटिव मार्किंग नहीं रखे गए थे, लेकिन 2021 यानी कि इस बार निगेटिव मार्किंग रखा गया है। इसका असर आप लोगों को कट ऑफ पर देखने को मिलेगा। और कट ऑफ कम जाने का एक और कारण है कि जब ssc gd की answer key नहीं आई थी, यानी कि answer key आने से पहले कैंडिडेट का कहना था कि उनके पचहत्तर सही है, अस्सी सही है, पचासी सही है, लेकिन answer key आने के बाद इसमें से लगभग कैंडिडेट सत्तर के नीचे आ गए हैं। इसमें से लगभग कैंडिडेट का नंबर सत्तर से नीचे आ गया है। तो निगेटिव मार्किंग और answer key आने के बाद कैंडिडेट के कम स्कोर के कारण इसका असर आप लोगों के कट ऑफ पर देखने को मिलेगा। और पिछली बार की तुलना में उतना कट ऑफ तो कम नहीं होगा, लेकिन पिछली बार की तुलना में दो तीन नंबर इस बार कट ऑफ कम रह सकते हैं। और अभी आप लोगों को पता है कि अभी आप लोगों का जो नंबर आ रहा है वे फाइनल नंबर नहीं है, क्योंकि अभी नॉर्मलाइजेशन होना बाकी है। नॉर्मलाइजेशन होने के बाद आपके नंबर और बढ़ सकते हैं, यानी कि अभी आप लोगों का जो भी नंबर आ रहा है उससे अधिक आपका नंबर हो सकता है। तो अभी नॉर्मलाइजेशन होना भी बाकी है और एसएससी के नॉर्मलाइजेशन में कई कैंडिडेट के 10 नंबर, 15 नंबर, 20 नंबर तक बढ़ जाते हैं। इसलिए जिस भी कैंडिडेट के कम नंबर आ रहे हैं उन सभी कैंडिडेट को भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी नॉर्मलाइजेशन होना बाकी है। अगर आपका एग्जाम हार्ड शिफ्ट में हुआ है तो नॉर्मलाइजेशन होने के बाद आपके 20 नंबर तक बढ़ सकते हैं। अब अगर कट ऑफ की बात करें तो आप सभी को पता है कि ssc gd का कट ऑफ स्टेट वाइज बनता है, अलग-अलग स्टेट के अलग-अलग कट ऑफ रहते हैं। उसमें भी नक्सल डिस्ट्रिक्ट, बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट और जनरल डिस्ट्रिक्ट का कट ऑफ अलग-अलग रहता है। तो अभी आप लोगों को उतना डीप में कट ऑफ तो नहीं बता सकते हैं, लेकिन दो तीन दिन बाद आप लोगों को अच्छे से एनालिसिस कर कर बताने वाले हैं कि स्टेट वाइज यानी कि हर एक स्टेट का कट ऑफ बताने वाले हैं। उसमें भी Naxal district area, border district area एवं जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया सभी का कट ऑफ अलग-अलग बताने वाले हैं। इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दो तीन दिन बाद आप लोगों को स्टेट वाइज बताने वाले हैं कि स्टेट वाइज कट ऑफ कितना जा सकता है। अभी आप लोगों को उस स्टेट का कट ऑफ बता देते हैं जिस स्टेट का कट ऑफ हाई जाता है, जैसे कि बिहार, यूपी, हरियाणा, एमपी, राजस्थान, दिल्ली, उत्तराखंड, महाराष्ट्र, झारखंड, इन सभी स्टेट का कट ऑफ बता देते हैं। तो अगर आप लोग इस स्टेट से हैं, अगर आप लोग जनरल मेल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, अगर आपके चौंसठ से उनहत्तर के बीच आ रहे हैं तो आप लोग फिजिकल की तैयारी अवश्य करें। ओबीसी की बात करें तो साठ से पचपन, एससी छप्पन से इकसठ, एसटी की बात करें तो पचास से पचपन, ईडब्ल्यूएस की बात करें तो इकसठ से छियासठ। वहीं फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो अगर आपके जनरल कैटेगरी में साठ से पैंसठ के बीच नंबर हैं तो आप लोग फिजिकल की तैयारी जरूर करें। ओबीसी की बात करें तो पचपन से साठ, एससी की बात करें तो पचास से पचपन, एसटी की बात करें तो पैंतालीस से पचास, ईडब्ल्यूएस की बात करें तो संतावन से बासठ। अगर आपके कैटेगरी वाइज इतने नंबर आ रहे हैं तो आप लोग फिजिकल की तैयारी जरूर करें। तो इन सभी स्टेट को छोड़कर बाकी स्टेट जो बच जाते हैं उनका कट ऑफ इससे कम ही रहेगा। तो दो तीन दिन बाद आप लोगों को अच्छे से एनालिसिस कर कर बताने वाले हैं कि स्टेट वाइज यानी कि हर एक स्टेट का कट ऑफ कितना जा सकता है। उसके बाद आप लोगों को Naxal district area, border district area एवं जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया सभी का कट ऑफ अलग अलग बताने वाले हैं, इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते हैं। आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।